अब अगर संपत्ति आप बेचना चाहते हो, आपके पास property है, आप बेचना चाहते हैं, बेच करके नई property लेना चाहते हैं या बेच करके कहीं और शिफ्ट होना चाहते हैं, जो भी ऑब्जेक्टिव हो, लेकिन आप property बेचना चाहते हैं और तमाम प्रयासों के बावजूद आपकी property नहीं बिक पा रही है, क्या करेंगे? हर मंगलवार को हनुमान जी के मंदिर जाइए। बेहतर होगा स्नान ध्यान करके सुबह के समय जाएं। वैसे आप शाम को भी जा सकते हैं, लेकिन बेहतर यह होगा कि सुबह स्नान आदि करके हनुमान जी के मंदिर जाएं। हनुमान जी को एक लाल फूल अर्पित करें। गुड़हल का फूल हो तो बहुत ही अच्छा होगा, नहीं तो गुलाब का फूल उनके चरणों में अर्पित करें। इसके बाद हनुमान जी के सामने हनुमान चालीसा का पाठ करें। मंदिर में ही बैठ जाएं कहीं, या मंदिर में अगर खड़े होने की जगह है तो खड़े होकर ही सही हनुमान चालीसा का एक बार पाठ आपको करना चाहिए। ऐसा करने से आपकी संपत्ति जल्दी से जल्दी बिक जाएगी। और ये उपाय मुझे लगता है कि नौ मंगलवार को करना चाहिए। नौ मंगलवार अगर आप ये उपाय करें तो पांच मंगलवार, छह मंगलवार के बाद ही property बिकने की संभावना बन जाती है। लेकिन अगर बीच में भी property बिक जाए तब भी कम से कम नौ मंगलवार इस उपाय को पूरा करना चाहिए। अब अगर संपत्ति से संबंधित मुकदमे चल रहे हों, property आपकी है, वसीयत को लेकर मुकदमा चल रहा है, property पे किसी ने कब्जा कर लिया है, या परिवार के लोगों के बीच में ही संपत्ति को लेकर के कोई मुकदमा है, कोई विवाद है, क्या करना चाहिए? हर मंगलवार को हनुमान जी के मंदिर जाइए। मैं फिर भी कहूंगा कि सुबह स्नान करके सुबह के समय जाएं तो बहुत अच्छा होगा। हनुमान जी के चरणों में सिंदूर अर्पित करें, नारंगी वाला सिंदूर उनके पैरों में लगा दें। लेकिन अगर आप महिला हैं तो आप केवल लाल फूल अर्पित करेंगी, आप सिंदूर नहीं लगाएंगी। इसके बाद वहीं पर एक घी का दीपक जला करके प्रार्थना करें कि आपको मुकदमों से राहत मिले, मुकदमों से छुटकारा मिले। अगर property संबंधी कोई मुकदमा है, property संबंधी कोई दिक्कत है, तो उस दिक्कत से आपको छुटकारा मिले। जल्द से जल्द आपको मुकदमों से राहत मिलनी शुरू हो जाएगी। और ये उपाय भी कम से कम नौ मंगलवार आपको करना चाहिए। अमूमन नौ मंगलवार समाप्त होते होते मुकदमों में राहत मिलने की संभावना बन जाती है।
अब एक और बात, एक बहुत अहम बात है कि आपने जमीन ले ली, आपने property बनवा ली, अब आप उस property में शिफ्ट करने जा रहे हैं। आप नए स्थान पर या जहां नई property बनवाई है वहां पर आप जा रहे हैं। देखिए, अपनी संपत्ति के स्थान पर एक पूजा घर जरूर बनवाइए। जैसे आप बेडरूम बनाने में इंटरेस्ट लेते हैं कि हमारा बेडरूम ऐसा होगा, उसके साथ अटैच टॉयलेट होगा, या मेरा ड्रेसिंग रूम ऐसा होगा, वैसे ही घर में एक अलग से पूजा घर भी बनवाना चाहिए, जो कि जरूर बनवाइए। पूजा स्थान पर भगवान शिव की मूर्ति की स्थापना जरूर करिए। मैं शिवलिंग की बात नहीं कर रहा हूं, याद रखिए, मैं शिव जी की मूर्ति की बात कर रहा हूं। ऐसी मूर्ति स्थापित करिए जिसमें भगवान शिव आशीर्वाद दे रहे हों। घर में जाने के पहले उसी घर में एक बार रुद्राभिषेक करवा लीजिए। भगवान शिव की एक विशेष पूजा है रुद्राभिषेक, और अगर अपने नए घर में शुरुआत में ही आप रुद्राभिषेक करवा लेंगे तो घर में रहने वाले लोगों को स्वास्थ्य की, धन की या तरक्की की समस्या परेशान नहीं करेगी। तो अगर आप नए घर में जा रहे हैं तो वहां भगवान शिव की स्थापना कर लें, उनके मूर्ति की, उनके चित्र की, और घर में प्रवेश करने के पहले एक रुद्राभिषेक वहां जरूर करा लें। ऐसा करने से अगर घर में कोई निगेटिव एनर्जी है, अगर घर में कोई नकारात्मक ऊर्जा है, तो वो निगेटिव एनर्जी, वो नकारात्मक ऊर्जा दूर होगी और जो लोग भी भविष्य में उस घर में रहेंगे उनको स्वास्थ्य की या करियर की या पैसे रुपयों की दिक्कत परेशान नहीं करेगी। संपत्ति से संबंधित एक बात और भी है। अक्सर लोग कहते हैं कि मेरी property में निगेटिव एनर्जी है, या बहुत लोग कहते हैं कि मेरी property में भूत का साया है, तंत्र मंत्र किसी ने कर दिया है, जब से इस property में आए हैं तब से दिक्कत हो रही है। देखिए, ऐसा बहुत कम होता है कि आपका समय अच्छा चल रहा हो और आप जिस property में जाएं वहां पे आपको दिक्कत हो जाए। अमूमन क्या होता है कि हम जिस समय हमारा समय खराब होता है, हम ये समझने लगते हैं कि property की वजह से दिक्कत हो रही है, जबकि दिक्कत आपकी कुंडली के ग्रहों की वजह से होती है, उसमें property का कोई लेना देना नहीं होता। तो अगर आपको लग रहा है कि आपकी property में किसी ने कोई तंत्र मंत्र कर दिया है या property में नकारात्मक ऊर्जा है, तो पहले आप अपनी कुंडली देख लें या दिखवा लें, ताकि आपको ये तो पता चले कि आपका समय बुरा है या अच्छा है। अगर बुरा समय है तो पहले ग्रहों का उपाय करें, आपके मकान की प्रॉब्लम अपने आप सॉल्व हो जाएगी। लेकिन अगर आपका समय ठीक है, उसके बावजूद भी आपको property में दिक्कत हो रही है, तो ऐसी स्थिति में जिस property में रहते हैं वहां हर शनिवार की शाम को घर के सारे लोग मिलकर के एक बार सुंदरकांड का पाठ जरूर करें।
हर शनिवार की शाम को अपने घर में सुंदर कांड का पाठ अगर आप करते हैं तो ये आपके लिए बहुत शुभ होगा। इससे घर की जो नकारात्मक ऊर्जा है, जो निगेटिव एनर्जी है, वो दूर होगी, घर के लोगों का स्वास्थ्य ठीक होगा और घर में बरकत होगी, घर में उन्नति होगी, घर में खुशियां आएंगी।